जय श्री महाकाल दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UM astrology में। दोस्तों, हम अपनी सीरीज़ में अलग अलग लगन के बारे में बात कर रहे हैं। आज हम जिस लगन के बारे में बात करने जा रहे हैं उस लगन का नाम है कन्या लगन, यानी कि virgo. आज हम कन्या लगन की विशेषताओं के बारे में बात करेंगे। क्या इनके लिए शुभ ग्रह हैं, कौन से शुभ रत्न है और कौन अशुभ ग्रह है, कौन इनके लिए समग्रह है, कौन आराध्य देव है, किन की पूजा करना इनके लिए अच्छा रहेगा और कौन से इनके शुभ रंग है। इससे पहले हम मेष से सिंह लगन तक की बारे में वीडियो बना चुके हैं, जानकारी दे चुके हैं। तो आज हम कन्या लगन के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन ऑन कर लें ताकि आने वाले टाइम में आपको वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे और इस वीडियो को लाइक कर दें। बात करते हैं कन्या लगन के बारे में। देखिए, अगर लगन भाव में छः नंबर की राशि लिखी हुई है, ये भाव लगन होता है, इसमें अगर छः नंबर लिखा हुआ है तो वह जो कुंडली कहलाएगी उस जातक की कुंडली कन्या लगन की कुंडली कहलाएगी। और छः नंबर जो होता है वो बुध ग्रह को दर्शाता है। छः नंबर और तीन नंबर बुध ग्रह का प्रतिनिधित्व करता है। बुध ग्रह पृथ्वी प्रधान लगन होता है। देखिए, लगन भाव में जो भी नंबर, जो भी राशि लिखी हो, लगन भाव जिस ग्रह के पास में गया हो तो समझ लीजिए उस जातक के अंदर उस ग्रह से रिलेटेड जो गुण होते हैं वो ऑटोमेटिकली आ जाते हैं। अगर यहाँ पर लगन में छः नंबर लिखा है, यानी कि इनकी जो पर्सनैलिटी होगी, इनका जो स्वास्थ्य होगा, शरीर होगा, विवेकशीलता, आत्मबल, चरित्र, ये जितना भी डिपार्टमेंट है सब इनका बुध ग्रह के पास में चला गया। और बुध ग्रह का जो सीधा सीधा कनेक्शन है वो होता है बुद्धि से। बुद्धि से बुध ग्रह का कनेक्शन होता है, आवाज़ से होता है, जिसे बोलते हैं कम्युनिकेशन। आपकी वाणी में एक मिठास होती है, जब आप बोलते हैं तो लोग सुनते हैं और वो अच्छा भी लगता है उनको। एक कम्युनिकेशन होता है जो कुछ लोग के पास नॉलेज होती है, बहुत अच्छी नॉलेज होती है, लेकिन उसको प्रेजेंट नहीं कर पाते। तो जो कन्या लगन के लोग होते हैं, इनका जो प्रेजेंटेशन होता है, कम्युनिकेशन होता है, जो वार्तालाप होता है, ये बहुत ही गजब का होता है। और जिन लोगों का बुध ग्रह खराब होता है, चाहे वो किसी भी लगन की कुंडली हो, तो बुध ग्रह अगर कमज़ोर होता है तो तुतलाना, हगलाना, सही से बात ना कर पाना, कम्युनिकेशन अच्छा ना होना, ये सब चीज़ें होती है। और यहाँ पर जो कन्या लगन है वो खुद बुध ग्रह का प्रतिनिधित्व कर रहा है, तो इनकी जो वाणी होती है इसमें एक मिठास होती है, कम्युनिकेशन बहुत अच्छा होता है।
और बोलने की एक कला होती है इनके अंदर। दूसरा, हमारी बॉडी में जो कनेक्ट होता है, शरीर में जो कनेक्शन होता है बुध ग्रह का, वो होता है हमारी स्किन से, हमारी चमड़ी से। ये स्किन को इतनी खूबसूरत बना देता है कि चेहरे पर भी ग्लो होता है एक। कन्या लगन के जो लोग होते हैं वो उनकी जो एज होती है, अगर वो फोर्टी के हैं तो थर्टी के महसूस होंगे। एज बहुत जल्दी छिप जाती है, पता ही नहीं चलता है कितनी एज, करेक्ट उम्र का आइडिया नहीं लगा पाते हैं कन्या लगन के लोगों का। कन्या लगन के लोग बहुत ही सिस्टमेटिक होते हैं, साफ सफाई पर विशेष ध्यान देते हैं और चीज़ों को सिस्टमेटिक तरीके से रखना जानते हैं। जैसे घर में कोई चीज़ें इधर उधर पड़ी रहती है बिखरी हुई, तो ये एक सिस्टमेटिक तरीके से रहना चाहते हैं। और इन लोगों की क्योंकि बुद्धि से डिपार्टमेंट जुड़ा हुआ है, तो इनका जो मैथ सब्जेक्ट होता है, गणितीय जो सब्जेक्ट होता है, वो बहुत अच्छा होता है और ये बैंकिंग की तरफ ज़्यादा आकर्षित होते हैं और बहुत हिसाब किताब वाले होते हैं। इस पूरे ब्रह्मांड में जितनी भी हरियाली है, जितनी भी ग्रीनरी है, वो कहीं ना कहीं बुध ग्रह से रिलेटेड है। उसका कनेक्शन कहीं ना कहीं बुध ग्रह से होता है, क्योंकि जो हरा कलर होता है वो बुध ग्रह का प्रतिनिधित्व करता है और जितनी भी हरियाली, पेड़ पौधे, वनस्पति सब बुध ग्रह से कनेक्टेड होते हैं। इस लगन के लिए जो सबसे शुभ ग्रह माने जाते हैं वो बुध, शुक्र और शनि, ये तीन ग्रह सबसे अच्छे होते हैं। और जो अशुभ ग्रह होते हैं इसमें मंगल, चंद्रमा और सूर्य। और बृहस्पति यहाँ समभाव रखता है, ना अच्छा होता है ना बुरा होता है। इनके लिए जो शुभ रत्न हो जाएंगे वो पन्ना बुध ग्रह के लिए, ओपल शुक्र ग्रह के लिए और नीलम शनि ग्रह के लिए। सबसे बेस्ट कलर होता है इनके लिए ग्रीन, हरा और नीला।
अगर बात करें kanya lagan me rajyog की, तो इसमें तीन पंच महापुरुष राजयोग का निर्माण हो सकता है। वो कैसे होता है देखिए, अगर बुध ग्रह खुद लग्नेश होकर, यहाँ पर लग्नेश बुध ग्रह हो जाएंगे तो खुद छः नंबर की राशि में यानी कि स्वराशि में बैठ जाए तो यहाँ पर वह उच्च का होता है और भद्र नाम का पंच महापुरुष राजयोग का निर्माण करता है, और जिसका सबसे ज़्यादा बेनिफिट स्वास्थ्य के लिए और मैरिड लाइफ के लिए, वैवाहिक जीवन के लिए और डेली वेज जो इनकम होती है उसके लिए, पार्टनरशिप के लिए बहुत अच्छा होता है। और आप भी जानते हैं पंच महापुरुष जो राजयोग होता है वो जीवन में नाम, दौलत, शोहरत, पैसा, ऐशो आराम हर चीज़ मिलती है उससे। और अगर उसकी अंतर्दशा या महादशा आ जाए तो फिर तो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट मिलने शुरू हो जाते हैं। दूसरा, अगर शनिदेव सात नंबर की राशि में बैठ जाए, देखिए शनिदेव यहाँ जो धन भाव है हमारा सात नंबर का, इस राशि में अगर शनिदेव बैठ जाए तो यहाँ पर शश नाम का पंच महापुरुष राजयोग बनेगा।
अगर शुक्रदेव बारह नंबर की राशि में उच्च के होते हैं वैवाहिक जीवन के घर में, यहाँ पे बैठ जाए तो मालव्य नाम का पंच महापुरुष राजयोग बनेगा। यानी कि कन्या लगन में तीन पंच महापुरुष राजयोग बन सकते हैं। पहला भद्र नाम का बुध का, दूसरा शश नाम का शनि का और तीसरा मालव्य नाम का शुक्र का पंच महापुरुष राजयोग बन सकते हैं। आप भी अपनी कुंडली उठाइए, देखिए कौन कौन से ग्रह की क्या पोजीशन है, क्या आपकी कुंडली में भी कोई राजयोग बन रहा है। अगर कन्या लगन के बारे में आराध्य देव की बात की जाए तो देखिए बुध ग्रह जो लगन का स्वामी होता है, तो लगन के जो देवता हो जाते हैं वो बुध ग्रह यानी कि सीधा सीधा गणेश भगवान। और इनके जो ईष्ट देव बनते हैं कुंडली के अनुसार, जो बुद्धिबल होता है उसके बनते हैं भगवान शिव। तो ये गणेश जी की और भगवान शिव की पूजा करेंगे तो बहुत लाभ होगा। कन्या लगन के लोगों के स्वास्थ्य के बारे में अगर बात करें तो इनको कोई ज़्यादा बड़ी समस्या तो नहीं होती, थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव चलता रहता है। और अगर ये बीमार भी होते हैं तो ज़्यादातर क्या तो पेट की समस्या होती है, पेट की बीमारी, या फिर न्यूरो जो स्नायु तंत्र है वहाँ से रिलेटेड समस्या होती है। बाकी कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम इनको नहीं होती। बात करें अगर इनके वैवाहिक जीवन के बारे में तो इनका जो वैवाहिक जीवन होता है वो निश्चित रूप से अच्छा नहीं होता। वैवाहिक जीवन में काफ़ी समस्या रहती है, बनी ही रहती है और संतान के सुख में भी बहुत बाधा आती है। जल्दी से संतान सुख प्राप्त नहीं होता है, थोड़ा विलंब होता है। बात करें अगर कन्या लगन की कमियों के बारे में तो कभी-कभी इनका जो स्वभाव होता है वो काफ़ी विचित्र हो जाता है। तुरंत ही किसी बात के बारे में राय बना लेते हैं ये लोग, बहुत बड़े, बहुत जल्दी जजमेंटल हो जाते हैं। ये लोग दुनिया को परफेक्ट करना चाहते हैं, चाहते हैं दुनिया जैसा हम चाहते हैं वैसा ही चले दुनिया, और छोटी-छोटी मुश्किलों पर बहुत जल्दी अपना कॉन्फिडेंस खो दे देते हैं। आत्मविश्वास बहुत जल्दी डगमगा जाता है इन लोगों का।
कन्या लगन के लोगों को क्या विशेष उपाय करना चाहिए? इनको ध्यान और पूजा वंदना हर रोज़ करनी चाहिए और हो सके तो किसी ऐसे इंसान से शादी करें जो अध्यात्म की दुनिया से कनेक्ट हो, जो भक्ति भावना वाला इंसान हो, तो उससे इनको काफ़ी हद तक लाभ मिलेगा। ये लोग बुद्धिमान तो होते ही हैं, अच्छे राजनीतिज्ञ हो सकते हैं, अच्छे मैनेजमेंट वाले हो सकते हैं और इनको कला, संगीत, ग्लैमर, चकाचौंध से बहुत प्रेम होता है। और अक्सर देखा गया है कि उम्र 36 के बाद थोड़े जीवन में बदलाव होते हैं और जो बदलाव इनके फेवरेबल होते हैं, बदलाव भी इनके फेवर में ही होते हैं। ये लोग मल्टी टैलेंटेड होते हैं, अलग-अलग तरह के काम करने में बहुत मज़ा आता है और हर तरह के काम ये लोग कर सकते हैं।
अक्सर इनका सोर्स ऑफ इनकम दो तरह, दो जगह से आता है, जैसे कोई जॉब भी चल रहा है, साथ में बिजनेस भी चल रहा है, है ना, एक साथ दो दो काम करते हैं ये, दो दो जगह से, तीन तीन जगह से इनकी इनकम होती है। तो ये थी पूरी जानकारी कन्या लगन के बारे में। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिए। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।